सभी को नमस्ते, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम गर्भावस्था के दौरान स्वस्थ भोजन के महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा कर रहे हैं और यह आपके बच्चे के विकास पर सीधे प्रभाव डालता है। बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि जैसा होगा अन्न वैसा होगा मन, क्योंकि हमारा भोजन हमें सिर्फ शारीरिक शक्ति नहीं देता बल्कि भोजन का असर मस्तिष्क ऊर्जा और व्यक्तित्व पर भी पड़ता है। इसलिए गर्भवती महिला को भी अपनी दिनचर्या में पौष्टिक खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए ताकि वह सुंदर और बुद्धिमान बच्चे को जन्म दे सकती है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां खाएं। हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करने में सलाह हर गर्भवती महिला को दी जाती है। खान पान में हरी पत्तेदार सब्जियों को जैसे पालक, पत्ता गोभी और ब्रोकली आदि को शामिल करना चाहिए। पालक में मौजूद आयरन तत्व से गर्भावस्था में खून की कमी दूर होती है। हरी पत्तेदार सब्जियों में भरपूर मात्रा में फॉलिक एसिड पाया जाता है जो गर्भस्थ शिशु के ऊतक और कोशिका विकास में कारगर हो सकता है। साथ ही zinc, vitamin B, vitamin A, vitamin E, magnesium और विटामिन सी की पर्याप्त पूर्ति के लिए भी हरी सब्जियां उत्तम हो सकती है। इसलिए गर्भवती को प्रतिदिन एक दो सर्विंग हरी सब्जियां जरूर खानी चाहिए, जिससे शिशु को भविष्य में मानसिक कमजोरी का सामना न करना पड़े। आप ब्लूबेरी भी ले सकती हैं। ब्लूबेरी अपने रसीलेपन और खट्टे मीठे स्वाद के लिए जानी जाती है। गर्भावस्था के दौरान इसका सेवन गर्भस्थ शिशु के मस्तिष्क विकास के लिए फायदेमंद हो सकता है। वहीं ब्लूबेरी को इन्फ्लेमेशन और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने में फायदेमंद माना गया है। अपने इस गुण के चलते यह न्यूरोलॉजिकल विकास विकारों से बचाव और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की सुरक्षा में सहायक हो सकती है। इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि गर्भावस्था के दौरान शिशु की बुद्धि के भली भांति विकास के लिए ब्लूबेरी का सेवन किया जा सकता है। आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको उबला उबला हुआ अंडा भी आप खा सकती हैं। अंडे खाने में जायकेदार और स्वस्थ के लिए लाभदायक माने जाते हैं। गर्भावस्था में अंडे का सेवन करना गर्भस्थ शिशु और माँ दोनों के लिए लाभकारी हो सकता है। अंडे में कई माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनमें एक है कोलिन, जो ब्रेन डेवलपमेंट को बढ़ावा देने वाले एक पोषक तत्व है। एक गर्भवती महिला को रोजाना साढ़े चार सौ मिलीग्राम कोलिन की जरूरत होती है, इसलिए कोलिन युक्त अंडे को भी बच्चे को बुद्धिमान बनाने के लिए आहार में शामिल किया जा सकता है। बादाम का सेवन ब्रेन डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। आप बादाम को रात में भिगो कर सुबह उसका सेवन कर सकती हैं। बादाम में स्वस्थ वसा, magnesium, vitamin E, choline, folate और प्रोटीन जैसे हेल्थी तत्व होते हैं। फोलेट के जरिए शिशुओं में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट मतलब ब्रेन और स्पाइन से जुड़ा दोष के जोखिम को कम किया जा सकता है। इसलिए गर्भावस्था में फोलेट समेत कई पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए बादाम का सेवन करना फायदेमंद हो सकता है। दही का सेवन भी प्रेगनेंसी में अच्छा माना जाता है। प्रोटीन की कमी गर्भवती शिशु को कुपोषण का शिकार बना सकती है, जिसका असर भविष्य में बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट और स्कूल परफॉर्मेंस में पड़ सकता है। दही जैसे प्रोबायोटिक खाद्य पदार्थ शॉर्ट चेन फैटी एसिड का उत्पादन करके प्रोटीन के पाचन में सुधार कर सकती है। प्रोबायोटिक्स की यह गतिविधि कैल्शियम के अवशोषण को भी बढ़ा सकती है। दही एक पौष्टिक तत्वों में से जैसे कैल्शियम, प्रोटीन, मैग्नीशियम इत्यादि स्रोत माना जाता है। ऐसे प्रेगनेंसी के दौरान दही का सेवन करने में आपके लिए सुरक्षित हो सकता है। आप अपने डाइट में पनीर भी ले सकती हैं। गर्भावस्था के दौरान बच्चे के मस्तिष्क का विकास, आकर्षक व्यक्तित्व के निर्माण में ज़रूरी पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। पनीर के सेवन से गर्भवती महिला विटामिन डी हासिल कर सकती है, जो भ्रूण के शारीरिक और मानसिक विकास में मदद कर सकता है। गर्भवती महिला को प्रतिदिन 600 माइक्रोग्राम विटामिन डी की आवश्यकता होती है और पनीर उन खाद्य पदार्थों में शामिल है जो विटामिन डी का एक अच्छा स्रोत माना गया है। इस आधार पर यह माना जा सकता है कि पनीर बच्चे को बुद्धिमान बनाने के लिए विटामिन डी की पूर्ति कर सकता है। आप स्नैक्स में पम्पकिन सीड को भी ऐड कर सकती हैं। कद्दू के बीज जिंक और आयरन का एक अच्छा स्रोत होते हैं। आयरन की कमी से बच्चे को हीमोग्लोबिन और ऊर्जा का स्तर कम हो सकता है। साथ ही यह कमी कमी कॉग्निटिव स्किल जैसी मानसिक क्षमताओं को भी प्रभावित कर सकती है। आयरन पूरे शरीर में ऑक्सीजन सप्लाई करता है, जिससे मस्तिष्क कोशिकाओं को कार्य करने की ताकत मिल सकती है। इसलिए आयरन की कमी से बचने के लिए कद्दू के बीज का सेवन किया जा सकता है। आप रोज़ाना दूध भी पिए। दूध में कुछ फैटी एसिड पाए जाते हैं, जिनमें गैंग्लियोसाइड्स नामक यौगिक होता है। यह तंत्रिका ऊतक के निर्माण और नवजात शिशु के मस्तिष्क विकास के लिए हो सकता है। इसके अलावा दूध में कैल्शियम पाया जाता है, जो स्वस्थ शिशु और स्वस्थ माँ की पहली ज़रूरत है। प्रेगनेंसी में कैल्शियम की ज़रूरत सामान्य जैसे पैदा हो सकती है। गर्भावस्था में महिला को रोज़ाना हज़ार से बारह सौ मिली, मिली किलोग्राम कैल्शियम की ज़रूरत होती है। इसलिए गर्भावस्था में दूध ज़रूर पिए, क्योंकि यह कैल्शियम की प्राकृतिक स्रोत हो सकता है। आप रोज़ाना नारियल पानी भी लीजिए। नारियल पानी में गर्भ गर्भावस्था के दौरान शरीर में फोलेट की पूर्ति के लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। जैसा कि हमने ऊपर बताया कि फोलेट नवजात में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट के जोखिम को कम कर सकता है। इसलिए इसके अलावा इसमें सोडियम और पोटेशियम जैसे ज़रूरी इलेक्ट्रोलाइट भी होते हैं, जो गर्भावस्था के दौरान महिला को स्वस्थ रखने में मदद कर सकते हैं। इसलिए गर्भावस्था में नारियल पानी पीना गुणकारी हो सकता है। आप फ्रूट्स में ऑरेंज भी खा सकती हैं, क्योंकि गर्भावस्था के दौरान फोलिक एसिड का सेवन करना ज़रूरी होता है। इसकी कमी शिशु को न्यूरल ट्यूब से जुड़े जन्म दोष यानी कि शिशु के मस्तिष्क और रीढ़ से जुड़े दोष का कारण बन सकती है। संतरे में पर्याप्त मात्रा में फोलिक एसिड होता है, इसलिए गर्भावस्था फोलिक एसिड की पूर्ति के लिए संतरे का सेवन करके बच्चे के स्वस्थ और मस्तिष्क की नींव रखती हैं। आप अपने डाइट में आयरन युक्त पदार्थ का सेवन करें, क्योंकि आयरन किसी भी गर्भवती महिला की पहली ज़रूरत होती है। ज़्यादातर गर्भवती महिलाएं जानती है कि आयरन से खून की कमी नहीं होती, लेकिन इसके साथ साथ आयरन युक्त भोजन गर्भस्थ शिशु के लिए बहुत ज़रूरी होता है। भ्रूण के विकास के दौरान आयरन की कमी ब्रेन डेवलपमेंट, सीखने और भावनात्मक विकास में भी कमी ला सकती है, इसलिए आयरन युक्त पदार्थ का सेवन करें। ये बच्चे का दिमाग मजबूत बना सकते हैं। गर्भवती महिला आयरन युक्त भोजन के साथ साथ ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टरी परामर्श पर आयरन की गोलियां का सेवन भी कर सकती है।
आप पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम भी लें। बच्चे को स्मार्ट और बुद्धिमान बनाने में कैल्शियम की बड़ी भूमिका होती है। कैल्शियम तांत्रिक तंत्र के तंत्रिक तंत्र के माध्यम से मस्तिष्क को संदेश भेजने में मदद कर सकता है। साथ ही शरीर कैल्शियम का उपयोग एंजाइम को नियंत्रित रखने में करता है, जो मानव शरीर में लगभग हर कार्य को प्रभावित करते हैं। इस आधार पर माना जाता है कि कैल्शियम का सेवन करने से गर्भस्थ शिशु को उपरोक्त लाभ मिल सकते हैं और उसका बौद्धिक विकास अच्छी तरह से हो सकता है। आपका गर्भावस्था आहार सीधे आपके बच्चे की वृद्धि और विकास को प्रभावित करता है। पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थों का चयन करके और अपने खाने को खाने की आदतों के प्रति सचेत रहकर आप आप जीवन में एक स्वस्थ शुरुआत की नींव रखें। आपको सुखद और स्वस्थ गर्भवती जर्नी की शुभकामनाएं। Thank you for joining us. Until next time, take care.